आज के परिवेश में प्लास्टिक हमारे देन एक दिन चर्या का अभिन्न हिस्सा बन चुका है जम्मू कश्मीर के ना सिर्फ शहरों बलकी गाउं में भी सकाउप योग बड़े स्तर पर होता है रोजमर्रा की हर वस्तु अब प्लास्टिक की बनने लगी है लेकिन आधूनिक विज्ञान का सबसे बड़ा वर्दान ही संपूर्ण विश्व के लिए संकट बन गया है केंदरी प्रदूशन नियंतरन बोट की एक रिपोर्ट कहती है कि हमारे देश में प्रत दिन 25,000 टन से अधिक प्लास्टिक कच्रा निकलता है जिसका मात्र 20 प्रतीशत हिस्सा ही रीसाइकल हो पाता है इन कच्रों में बड़ा हिस्सा सिंगल यूज प्लास्टिक का है यानि की प्लास्टिक के वो उत्पाग जिनका उप्योग आम तोर पर मात्र एक बार ही किया जाता है पानी की बोतल, फोम वाले कप, प्लेट, कटोरे, लेमिनेशन शीट्स, छोटे कंटेनर, इयर बर्ड्स, गुबबारे, जंडे वा पॉलिथीन के थेली आदी शामल है इस तरह के प्लास्टिक 40 माइक्रो मीटर से कम स्तरगे होते हैं इसलिए ना तो आसानी से नष्ट किया जा सकता है और ना ही रीसाइकल किया जा सकता है इन्ही बातों को ध्यान में रखते हुए मानिनिये प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सिंगल यूज प्लास्टिक के उप्योग को समाप्त करने का अभियान छेड़ा है भारुत सरकार का प्रयास है कि देश्ट को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त करते हुए उसके अन्य विकल्प खोजे जाएं जिसमें जमु कश्मीर की पंचायत राजसन स्थाएं भी अपना अभिन्य योगतान दे रही है स्वर्ग से सुंदर जमु कश्मीर के गावों की दश्वा आज सिंगल यूज प्लास्टिक के उप्योग से काफी खराब हो रही है इसके कई दुश परिणाम समाज के हर वर्ग पर पढ़ते हैं हमारे किसान वर्ग भी इससे अचूते नहीं हैं इस तरह के प्लास्टिक कच्रे से मिट्टी की उपजाउग शमता कम हो रही है जिससे फसलों का उत्पादन घट रहा है इतना ही नहीं मिट्टी के जरीए प्लास्टिक कच्रे के खतरनाक जहरीले रसायन हमारे खाद्य पदार्थों तक भी पहुच रहे हैं, जिससे कई तरह की बीमारियां हो रही है विशेशग्यों के मताबिक कई शोधों में प्लास्टिक रसायनों से कैंसर होने की संभावना भी सामने आई है किसानों के लिए उनका पशुधन ही उनकी पूंची है लेकिन सिंगल यूज प्लास्टिक आज पशुपक्षियों के जीवन के लिए भी खतरा बन चुका है यहाँ वहाँ बिखरे प्लास्टिक को खाने से हर साल बड़ी तादाद में काय, भैस वा अन्य जानवरों की मौत हो जाती है कई बार तो इन पश्वों के पेट से कई किलो ग्राम की मात्रा में प्लास्टिक कच्रा निकलता है जम्मू कश्मीर के गाउं को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त कराने के लिए ग्राम सभाएं कई कदम उठा सकती है जैसे लोगों को प्लास्टिक के दुश परिणामों के बारे में जाग गुरुप करना प्लास्टिक कच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् कॉंपैक्टर मशीनों का उप्योग करना रीसाइकलिंग प्लांट लगाना प्लास्टिक पॉलिथीन कच्डे का विकल्ब तयार करना 40 माइक्रो मीटर गण से कम के प्लास्टिक उदबाद उप्योग ना करना कच्डा फैलाने पर जिर्माना वसूलना प्लास्टिक मुक्तग्राम, बीमारी मुक्तग्राम प्लास्टिक हटाओ, धर्ती बचाओ, गाउं को अपने सुन्दर बनाओ, जय हिंद, जय भारत